हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। Asus VivoBook sixteen X series में Ryzen five fifth generation seven generation laptops का रिव्यू ऑलरेडी कर दिया है। इसी सीरीज को कंटिन्यू रखते हुए आज मैं आपके लिए लेके आया हूं Asus VivoBook sixteen X i three thirteen generation processor के साथ है। करते हैं इसे भी अनबॉक्स है और सारे फीचर्स का टेस्ट है एंड परफॉर्मेंस के अनुसार फाइनल रिव्यू। और फ्रेंड्स, अभी लास्ट मंथ मैंने Asus VivoBook fifteen i three thirteen generation laptop का रिव्यू किया था। तो फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, मैं आपको वीडियो के लास्ट में ये क्लियर कर दूंगा कि आपके लिए फिफ्टीन या ये वाला वेरिएंट बेस्ट रहने वाला है। तो बने रहिए वीडियो में। बॉक्स को ओपन करने से पहले इस लैपटॉप की अगर मैं मैन्युफैक्चर डेट की बात करूं तो अभी रिसेंटली में ये वाला मॉडल लॉन्च हुआ है और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा ये कितने रुपए का मिल जाएगा। तो फटाफट बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। तो फ्रेंड्स, फाइनली ये है लैपटॉप का बॉक्स और इसे फटाफट करते हैं ओपन। और सबसे पहले बॉक्स में मिल जाता है लैपटॉप और काफ़ी सारा पेपर वर्क। और बॉक्स में देखते हैं क्या क्या है। और जैसा कि आप देख सकते हो काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज का पैंतालीस वोल्ट का एसी पावर एडेप्टर और फ्रेंड्स एक प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड। बाकी बॉक्स में कुछ है नहीं। सो फ्रेंड्स, ये है Asus VivoBook sixteen X i three thirteen generation laptop का फर्स्ट इंप्रेशन है। और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ Asus VivoBook की ब्रांडिंग की गई है। ओवरऑल इस लैपटॉप की अगर मैं डिजाइन की बात करूँ तो डिजाइन पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी औसम दी हुई है। जैसे मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूँ तो मेरे को फ्लैक्स ना के बराबर ही देखने को मिल रहा है। और इस लैपटॉप का वेट निकल के आता है वन पॉइंट एट के जी। अब फ्रेंड्स, इतना सा वेट तो होगा क्योंकि सिक्सटीन इंच का लैपटॉप है। ओवरऑल फ्रेंड्स, इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी काफी औसम दी हुई है। और फ्रेंड्स, ये लैपटॉप मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन के साथ आता है। इसी के साथ इस लैपटॉप के पोर्ट्स पे भी एक नजर डाल लेते हैं। तो राइट साइड में पावर इनपुट का पोर्ट दिया हुआ है, H D M I one point four port, two U S B three point two type A, one U S B three point two type C port दिया हुआ है जिसे आप फास्ट डाटा ट्रांसफर में यूज कर पाओगे। और लास्ट में three point five M M audio jack. वहीं लैपटॉप के लेफ्ट साइड पोर्ट्स की बात करूं तो one U S B two point zero type A, L E D indicators और एयर एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। और वहीं लैपटॉप के बॉटम में रबर ग्रिप्स, एयर वेंट्स और फ्रेंड्स ये लैपटॉप सिंगल फैन सेटअप के साथ आता है। और बॉटम में ही टू टू आठ के स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं। ऑडियो प्रोवाइड करवाया है सोनिक मास्टर ने। तो ऑडियो का सैंपल मैं आगे वीडियो में आपको टेस्ट कराऊंगा। और फ्रेंड्स यहाँ भी एयर एग्जॉस्ट दिए हुए हैं, तो शायद इस लैपटॉप की थर्मल परफॉर्मेंस काफी औसम देखने को मिलेगी, वो आपको गेमिंग वाले पार्ट में पता चल ही जाएगा। तो फ्रेंड्स सिक्सटीन इंच के लैपटॉप को सिंगल हैंड से ओपन करते हैं और जैसा कि आप देख पा रहे हो ओपन नहीं हो रहे हैं और हिंज मुझे स्टेबल ही लग रहे हैं और स्क्रीन बबल आपको इतना देखने को मिलेगा। और Asus का लैपटॉप है तो आप टॉप लिड को वन एटी डिग्री तक भी रोटेट कर सकते हो। और आगे की तरफ ही Asus VivoBook की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इस लैपटॉप की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं तो full size chiclet backlit keyboard दिया हुआ है, साथ ही आपको नमपैड भी मिल जाएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता दूं, इस लैपटॉप की जो कीबोर्ड की ड्यूरेबिलिटी है ना वो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी। और जैसे मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स भी ना के बराबर ही देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स बैकलिट कीबोर्ड है, थ्री लेवल की बैकलिट देखने को मिल जाएगी, तो आप नाइट में भी अच्छे से वर्क कर पाओगे। ओवरऑल यार कीबोर्ड की क्वालिटी पर्सनली मुझे काफ़ी शानदार देखने को मिली। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप की अगर मैं ट्रैक पैड की बात करूं तो काफी लार्ज साइज का ट्रैक पैड दिया हुआ है जो मल्टी टच जेस्चर और प्रिसिजन टच को सपोर्ट करता है। और जैसे मैं इस पे वर्क कर रहा हूं तो बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। इस लैपटॉप के पाम रेस्ट पे प्रोसेसर, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस और Asus anti bacterial guard और साथ ही सोनिक मास्टर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इस लैपटॉप के स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं क्या क्या दिए हुए हैं। तो सी पी यू की बात करूं तो Intel Core i three thirteen fifteen U processor दिया हुआ है, जिसकी base clock speed one point two और इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी से फोर पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक यूज कर सकते हो। सिक्स कोर एट थ्रेड और टेन एम बी की कैश मेमोरी दी हुई है। एट जी बी की D D R four thirty two hundred megahertz की ऑन बोर्ड रैम देखने को मिल जाती है। और फ्रेंड्स मैक्सिमम आप इस लैपटॉप में ट्वेंटी फोर जी बी तक अपग्रेड कर सकते हो। फाइव वन टू जी बी की P C I N V M E gen four S S D दी हुई है। यहाँ पर्सनली यार फ्रेंड्स मुझे काफी अच्छा लगा I three variant में जेन फोर एस एस डी, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने आ रही है। लेटेस्ट वाईफाई सिक्स ई और ब्लूटूथ फाइव दिया हुआ है। और फ्रेंड्स वही इंटीग्रेटेड जी पी यू देखने को मिल जाता है इंटेल यू एच डी ग्राफिक्स से, फोर जी बी की शेयर्ड मेमोरी के साथ आता है। इस लैपटॉप की अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो सोलह इंच की full H D plus W U X G A I P S level anti glare display दी हुई है, जिसकी ब्राइटनेस तीन सौ निट्स है और colour gamut forty five percent N T S C देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स वीडियो क्वालिटी काफी औसम देखने को मिल रही है। अगर आप साइड से भी वीडियो देखोगे तो आपको नेगेटिव भी नहीं दिखेगा। इस लैपटॉप में आप कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड टास्क और मल्टीमीडिया कंजप्शन भी कर सकते हो। ओवरऑल यार डिस्प्ले की क्वालिटी काफी अच्छी दी हुई है। अगर मैं कंपेयर करूं इसे Asus VivoBook fifteen से I three thirteen में, उसमें एस वी ए डिस्प्ले थी और इसमें I P S level है। तो यहाँ फ्रेंड्स डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी दी हुई है और थ्री साइड नैरो बेजल्स दिए हुए हैं, बेजल्स काफी पतले देखने को मिल रहे हैं। इस लैपटॉप की अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो Windows eleven pre install life time के लिए मिल जाती है। साथ ही आपको Microsoft Office twenty twenty one life time activation मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इस लैपटॉप के वेबकैम की क्वालिटी, एच डी वेबकैम दिया हुआ है और साथ ही Asus noise cancellation के साथ माइक्रोफोन भी दिए हुए हैं। अभी आप जो ऑडियो सुन पा रहे हो वो इसी के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। पर्सनली यार मुझे वेबकैम की क्वालिटी अच्छी लगी और साथ ही सिक्योरिटी के लिए प्राइवेसी शटर भी मिल जाता है।
और अब इस लैपटॉप में वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं उसी सेम फुटेज के साथ जो मैं हर लैपटॉप में टेस्ट कराता हूं। तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है one minute fifty five second है। और फ्रेंड्स जब मैंने इस लैपटॉप में वीडियो एनकोड किया four K to ten eighty P, तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है one minute twenty two second है। और फ्रेंड्स जब मैंने लैपटॉप को बूट कराया तो ओनली नाइन सेकंड में लैपटॉप बूट हो गया था। तो ओवरऑल यार परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक देखने को मिल रही है। तो मैंने इस लैपटॉप के बेंचमार्क स्कोर टेस्ट किए हैं। तो सबसे पहले सिनेबेंच are twenty three ने सिंगल कोर स्कोर दिया है वन सिक्स टू एट और मल्टी कोर स्कोर है सिक्स वन जीरो फोर है। वहीं गीकबेंच सिक्स ने सिंगल कोर स्कोर दिया है टू वन फोर जीरो और मल्टी कोर स्कोर है फाइव जीरो थ्री वन है। और जीपी के Vulkan score nine six six zero दिए हुए हैं। और फ्रेंड्स जब मैंने इस लैपटॉप में पीसी मार्क टेन को रन कराया है तो स्कोर से फाइव थाउजेंड से अबाउ देखने को मिल रहे हैं। और लास्ट में मैंने इसमें three D mark time spy को रन कराया है तो स्कोर निकल के आया है नाइन टू फोर है। तो ओवरऑल यार स्कोर्स काफी शानदार देखने को मिल रहे हैं। इस लैपटॉप की अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो three cell forty two watt hour की बैटरी दी हुई है, स्क्रीन ब्राइटनेस फिफ्टी परसेंट और बैकलिट कीबोर्ड ऑफ था। और मैंने इसमें मूवी भी देखी तो मुझे आराम से चार घंटे का बैटरी बैकअप मिल गया था। तो फ्रेंड्स अब तक बात की इस लैपटॉप की डिजाइन परफॉर्मेंस के बारे में, और अब टेस्ट करते हैं इस लैपटॉप की ग्राफिकल परफॉर्मेंस है। तो सबसे पहले मैं इसमें प्ले करने जा रहा हूँ G T A five H D resolution के साथ है।
If you don't deal with these snipers, they're gonna deal with me!
I got visual on the snipers, they're going down. I got the first shooter.
You gotta bring it down. They're thinning out.
तो जैसा कि आप देख पा रहे हो फोर्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट देखने को मिल रही है। और नेक्स्ट गेम मैं इसमें प्ले करने जा रहा हूं स्पेक्स ऑफ the line है एच डी मीडियम सेटिंग्स पे, तो देखते हैं कैसी फ्रेम रेट मिलती है।
This is radio command. Give them the news. Be my guest. I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call.
Gentlemen, less talking, more shooting. Enemy down! Cover me, I'm reloading!
Heading out! On your left! More coming over the dune! Reloading!
तो जैसा कि आप देख पा रहे हो फोर्टी एफ पी एस की फ्रेम रेट मिल रही है। और लास्ट में मैं इसमें एक और रेसिंग गेम प्ले करने जा रहा हूं एन एफ एस, वही एच डी पे, तो देखते हैं कैसी फ्रेम रेट मिलती है।
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
Pursuit is headed onto Sunset Drive.
तो जैसा कि आप देख पा रहे हो चालीस एफ पी एस की फ्रेम रेट देखने को मिल रही है। और फ्रेंड्स मैंने सारे गेम एच डी रेजोल्यूशन पे प्ले किए थे, तो फ्रेंड्स आप इस लैपटॉप में नॉर्मल गेमिंग कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यही था Asus VivoBook sixteen X i three thirteen generation का ओवरऑल रिव्यू। इस लैपटॉप में आप मल्टीटास्किंग कर सकते हो, टेली वर्क कर सकते हो, ऑफिस यूज में यूज कर पाओगे। और फ्रेंड्स आप इस लैपटॉप में कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड भी टास्क आसानी से रन कर पाओगे और टेन एटी पी की एडिटिंग भी बटर स्मूथ कर सकते हो। इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो अभी ये ऑनलाइन पे लिस्टेड है फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास है और किसी ऑफर सेल में अगर आप इसे बाय करोगे तो आपको और अच्छे खासे डिस्काउंट्स मिल जाएंगे। तो जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया था कि मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि आपके लिए Asus VivoBook fifteen या सिक्सटीन दोनों में से बेस्ट कौन सा रहेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरा पर्सनल सजेशन लेना चाहते हो तो आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो, क्योंकि इसमें एक तो आपको बड़ी डिस्प्ले मिल जाएगी और सबसे अच्छी बात डब्ल्यू ए डिस्प्ले दी हुई है, I P S level वाली है। तो फ्रेंड्स आज के टाइम में परफॉर्मेंस तो दोनों लैपटॉप्स की सिमिलर है, लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी और बिग साइज की डिस्प्ले, मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस लैपटॉप के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार लैपटॉप से रिलेटेड कंटेंट बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपको किसी और धमाकेदार लैपटॉप के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।